हेलो दोस्तों, बेलकम बेक टुमा यूट्व चैनल, स्वागत है आप सबका एक और नई वीड़ में तो बहुत सारे लोग हमसे ये सवाल करते हैं कि भाई हम मार्केट में आये हुए हैं, दिल्ली आये हुए हैं या फिर सूरत आये हुए हैं हमें बताईए कितने कलर के रोल खरीदें, हमने छोटा सेटप लगाया है, तो स्टार्डिंग में हम कितने रोल खरीदें, तो स्टैप बाई स्टैप आपको बताएंगे कि कम से कम आपको स्टार्डिंग में कितने कलर के रोल खरीदने चाहिए, यानि कितने रोल लेने तो step by step आप वीडियो को पूरा देखें, अगर आप नए है चैनल पे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, तो चली दोस्तों वीडियो को करते हैं सुरूँ, देखिए स्टार्टिंग में जब आप नए सैट अप लगाएंगे और आप मार्केट जाएंगे फैबरिक खरीद कितने कलर उनके पास चल जाएंगे, ठीक है, ये आप पता करके भी माल खरीद सकते हैं, उसके हिसाब से आप कलर ले सकते हैं, लेकिन हम आपको बताएंगे हमारे पास कितने कलर चलते हैं, और हम कितने कलर में माल बनाते हैं, तो देखिए दोस्तों हम तो 6 कलर में माल बनात ये देखी, इस तरीके की हम master packing करते हैं, और इस एक packet में हमारे 6 piece आ जाते हैं, ठीक है, इसलिए हम 6 color खरीदते हैं, यानि एक variety का जब हम fabric खरीदते हैं, तो कम से कम उसके 6 color लेते हैं, अगर आपका भी budget ठीक ठाक है, तो इसी हिसाब से आप भी एक variety के 6-6 roll खरीद सकते हैं, उ 6 color तो आप खरीदे ही करीदे, अगर आपका budget सही है तो, लेकिन बहुत सारे लोगों का budget कम होता है, वो जोसते हैं, भाई, 6 roll तो हम नहीं खरीद पाएंगे, क्योंकि 6 roll हमें पढ़ रहे हैं 30,000 रुपे के, ठीक है, इसी तरीके से उन्हें और भी variety के fabric खरीदने होते हैं, त तो अगर 6-6 roll खरीदेंगे, तो माली जी अगर 4 variety के उन्होंने fabric खरीदे, तो 30-30,000 के हिसाब से आप लगा लीजिए, टोटल हो गए 1,20,000, तो 24 roll पढ़ेंगे 1,20,000 के, लेकिन उनका budget इतना नहीं हो पाता है, 1,20,000 रुपे, तो देखिए दोस्तों, आप 4-4 color भी ले सकत हैं, यानि एक variety का आप कपड़ा खरीद रहें, तो उसके आप 4 लो ले लीजिए, 4 color आ जाएंगे उसमें, ठीक है, black ने भी आप उसमें जरूर लेना, और dark gray भी बहुत चलता है, dark gray भी आप ले लेना, एक आप अपना मनपसंदीदा color ले सकते हैं, लेकिन ये मजबूरी में हैं, अगर आपका budget कम है तो, और 4 से कम color आप ना खरीदें, 4 से कम color तब चलते हैं, जब हमें आगे से order मिला हुआ होता है, बहुत सारे customer होते हैं, केबल हमसे black और navy मांगते हैं, तब आप 4 से कम color ले सकते हैं, देखिए अगर आप stock बनाने के लिए fabric लेने जा रहे हैं, तो आप 6 color के ही roll खरीदें, अगर 6 color के लिए आपके पास पैसे नहीं हो पा रहे हैं, तो आप 4 color भी खरीद सकते हैं, इस से कम ना खरीदें, क्योंकि बहुत सारे customer होते हैं, वो 6-6 color ही मांगते हैं, lower में तो 6 color ही चलते हैं, और बात करते हैं, टी-shirt के fabric में कितने color खरीदने चा क्योंकि टी-shirt में 12 color भी चल जाते हैं, और कम से कम 6 color तो होने ही चाहिए, क्योंकि 6 का packet हम इस तरीके का बनाते हैं, यह 6 का packet है, और अगर हम 3 size इसमें बनाएंगे ML XL, तो हमारा 18 का एक bundle बन जाएगा, इस तरीके का यह packet होता है, ठीक है, तो 6 color आप खरीदे ही खरीदे, अग अगर 6 color नहीं ले पा रहा है, इतना budget नहीं है, तब आप 4 color तक ले सकते हैं, बाकी एक बार आप market में जरूर ट्राइ करें कि भाही क्या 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 color चल रहा है, उसके हिसाब से भी आप माल खरीदे, क्योंकि आपको market में ही बेचना है, अगर आप अपनी मन पसंदीदा, गड़ता ही नहीं है, तो एक बार आप market में जाके wholesaler उसे बात करें कि उनके पास कितने color चलते हैं, और उसी हिसाब से आप fabric लेकर आए, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक roll हमें पड़ता है, करीब 5000 रुपे का, 5-6000 रुपे तक हो जाता है, वो quality के हिसाब से रहता तो होनी चाहिए, 4 variety के fabric अगर आपके पास होंगे, तो आपको 24 roll लेने पड़ेंगे, और 24 roll हो जाते हैं, 1,20,000 रुपे के, अगर आपके पास budget नहीं है, और आप 6-6 roll भी लेना चाहते हैं, तो आप variety कम कर लीजिए, दो variety के fabric ले लीजिए, ठीक है, उसमें आपके 60,000 में मि लेकिन दोस्तो एक variety को बनाने में करीब हमारा 30,000 रुपे का fabric लगेगा ही लगेगा, और बाकी देखिए दोस्तो उस पर raw material लगेगा, और कारी-गरी लगेगी, वो उसका अलग से है, उसका खर्चा मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं केवल fabric का बता रहा हूँ, 30,000 रुपे का तो fabric लगेगा ही एक variety को बनाने में, तो आब आप देख लीजिए आपका budget कितना है, आप अपने budget के हिसाब से ही काम करें, तो ये थी एक छोटी सी information, उम्मीद करता हूँ, ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, और हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, अपनी राय में जरूर बताएं, तो जल मिलेंगे इसी तरह की एक और नई वीडियो लेकर तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, चैहन दोस्तों.